दोस्तों, इस वीडियो में हम देखेंगे परीक्षा वाणी के अध्याय सिक्स से, यानी कि उत्तराखंड के वन वन आंदोलन और वन्य जीवों से जितने भी प्रश्न यहाँ पर महत्वपूर्ण बनते हैं, यानी कि परीक्षा वाणी में बनाए गए हैं, उन सारे प्रश्नों पर यहाँ पर हम डिस्कस करेंगे। और मैराथन क्लास के अंतर्गत जो है, जिन क्वेश्चनों क्वेश्चनों में कुछ गलतियाँ आई थी, उनको भी सुधार करके हमने इस वीडियो में दिया है। तो लास्ट तक बने रहिए, अपनी प्रतिक्रिया जरूर देनी है। चलिए शुरू करते हैं दोस्तों।
दोस्तों भोजपत्र मिलता है तो भोजपत्र जो है कहाँ पर मिलता है? हिमालय में मिलता है। ऑप्शन बी यहाँ पर सही होगा। चलिए स्टार्ट कर लिया हमने। कॉर्बेट और राजाजी राष्ट्रीय उद्यान में वन्यजीव प्रबंधन के लिए किस पैमाने पर हवाई छाया चित्र लेना ठीक है? किस पैमाने पर? लघु मात्रा में, दीर्घ मात्रा में या बहुत अधिक मात्रा में आप ले सकते हैं। तो किसी भी मात्रा में, बहुत अधिक मात्रा में आप हवाई चित्र ले सकते हैं। निम्न में से कौन टाइगर रिजर्व है? ठीक है, ड्रोन से आप शूट कर सकते हैं, यानी कि तो ड्रोन जो टाइगर रिजर्व है वो कॉर्बेट राष्ट्रीय उद्यान। भारतीय वन्यजीव संस्थान कहाँ पर स्थित है? तो ये देहरादून में है। निम्न में से कौन सा बुग्याल उत्तरकाशी जिले में स्थित है? उत्तरकाशी जिले में दोस्तों दयारा बुग्याल है, ठीक है, दयारा बुग्याल उत्तरकाशी जिले में स्थित है। और उसके बाद है आगे है हल हस्तशिल्प सामग्री मोस्टा किससे बनाया जाता है? दोस्तों ये क्वेश्चन भी आया हुआ था ग्रुप सी में, तो मोस्टा रिंगाल से बनाया जाता है। भारत का प्रथम राष्ट्रीय पार्क कौन सा है? तो साथियों जिम कॉर्बेट राष्ट्रीय पार्क भारत का पहला राष्ट्रीय पार्क है। चिपको आंदोलन उत्तराखंड के किस जिले में शुरू हुआ था? चिपको आंदोलन हुआ था चमोली जिले में, रैणी से, ठीक है। अस्कोट वन्यजीव विहार कहाँ पर स्थित है? पिथौरागढ़ में स्थित है। आगे है निम्न में से कौन राज्य में पशु चारा उपलब्ध कराने वाला वृक्ष है? पशु चारा देखिए यहाँ पर आप देखिए राज्य में बांज जो है ना पशु चारा उपलब्ध कराने वाला है, ठीक है। बांज आपके वहां अगर बांज होते हैं तो पशु के चारे के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता होगा। फूलों की घाटी कहाँ पर स्थित है भाई? उत्तराखंड में स्थित है फूलों की घाटी चमोली में। उत्तराखंड में कांचुला खर्क क्या है? एक कस्तूरी मृग प्रजनन केंद्र है। उत्तराखंड में जड़ी बूटियों की प्राप्त होने वाली किस्में कितनी हैं? लगभग तो 500 किस्में है भाई उत्तराखंड में जड़ी बूटियां प्राप्त होने वाली लगभग किस्में। लीसा किससे प्राप्त होता है? चीड़ के वृक्ष से। चिपको आंदोलन में 1974 में रैड़ी गांव की महिलाओं का नेतृत्व करने वाली महिला कौन थी भाई? ये गौरा देवी जी थी, ठीक है, गौरा देवी। उसके बाद है उत्तराखंड में कौन वृक्ष मानव के नाम से जाने जाते हैं? वृक्ष मानव के नाम से विश्वदत्त विश्वेश्वर दत्त शकलानी जो है आ, किसके नाम से जाने जाते हैं? वृक्ष मानव के नाम से जाने जाते हैं। आगे बढ़ेंगे, रैणी गांव की श्रीमती गौरा देवी का संबंध रहा है, तो रैणी गांव की श्रीमती ये चिपको आंदोलन से रहा गया, इनका संबंध रहा है। निम्न में से कौन सा वर्ल्ड हेरिटेज साइट विश्व धरोहर स्थान है? नंदा बायोस्फीयर, राजाजी राष्ट्रीय उद्यान, कॉर्बेट पार्क या इनमें से कोई नहीं साथियों। तो नंदा देवी बायोस्फीयर रिजर्व जो है ना, ये हेरिटेज में शामिल है, ठीक है। विश्व धरोहर स्थान में सर्वाधिक जैव विविधता पाई जाती है। तो घास के मैदानों में, कश्मीर सॉरी फूलों की घाटी में, कश्मीर घाटी में, शांत घाटी में या सूरमा घाटी में, तो सर्वाधिक जो पाई जाती है फूलों की घाटी में पाई जाती है। सोलहवें वन रिपोर्ट के अनुसार राज्य के कुल कितने प्रतिशत भाग पर वन है? तो साथियों पैंतालीस दशमलव चौवालीस प्रतिशत भाग पर, 45.44% भाग पर जो है प्रतिशत भाग पर वन है सोलहवीं वन रिपोर्ट के अनुसार, ठीक है। इसके बाद लेटेस्ट आ चुकी है, उसको देख लेना आप। वन अनुसंधान संस्थान कहाँ पर स्थित है? बहुत ही आसान क्वेश्चन, वन अनुसंधान संस्थान देहरादून में स्थित है। किस वृक्ष को उत्तराखंड का वरदान कहा गया है साथियों? ये बांज वृक्ष को उत्तराखंड का वरदान वरदान कहा गया है। निम्न में से कौन विश्व धरोहर स्थल है? तो विश्व धरोहर स्थल एक क्वेश्चन वैसा ही फिर आ गया, नंदा देवी रिजर्व विश्व धरोहर स्थल है। निम्न से कौन एक फूलों की घाटी का नाम नहीं है? ठीक है, तो फूलों की घाटी का नाम जो है पुष्प सरोवर नहीं है। नंदन कानन, पुष्पावली और भ्युंडार पार्क जो है इस फूलों की घाटी के अन्य नाम है साथियों, ठीक है। चलिए आगे बात करेंगे। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन एक फूलों की घाटी का नाम नहीं है? दो बार क्वेश्चन आ गया। चिपको आंदोलन सर्वप्रथम किस जिले में शुरू हुआ था? तो किस जिले में हुआ था? चमोली में हुआ था साथियों, है ना, चमोली में हुआ था। आगे है कार्बेट राष्ट्रीय उद्यान का क्षेत्रफल कितना है? तो कार्बेट राष्ट्रीय उद्यान का 520.82 वर्ग किलोमीटर इसका क्षेत्रफल है। सूची एक को सूची दो से मिलान करना है, वाइल्ड लाइफ सेंचुरी दे रखी है और उनका स्थान यहाँ पर को दे रखा है। देखिए विंसर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी पिथौरागढ़ में है, अस्कोट सॉरी ये गड़बड़ हो गई है, अस्कोट वन्यजीव विहार ये पिथौरागढ़ में है, ठीक है ना। विंसर अल्मोड़ा में है और मलन पशु ये पौड़ी में है, ठीक है। इस तरीके से आप देख लीजिए, एक का दो, एक का दो, ऑप्शन ए यहाँ पर सीधा सीधा आ, सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन ऐसे आ गया सुमिलित करने वाला, तो इसमें राष्ट्रीय पार्क दिए हैं और उनके स्थान दिए गए हैं यहाँ पर। देखिए दोस्तों आपको देखना है कॉर्बेट नेशनल पार्क है नैनीताल में है, ये बिल्कुल ठीक हो गया, ठीक है। और फूलों की घाटी कहाँ पर है? फूलों की घाटी चमोली में है, ठीक है। और उसके बाद जो है गोविंद राष्ट्रीय पार्क कहाँ पर है? ये उत्तरकाशी में है। तो आप देख सकते हैं इस प्रकार से आप अपना आंसर यहाँ पर मैच कर लेना। आगे बढ़ेंगे, निम्न में से कौन एक जैव आरक्षित क्षेत्र है? ठीक है, तो जैव आरक्षित क्षेत्र दोस्तों इसमें से नंदा देवी है, ठीक है, नंदा देवी जैव आरक्षित क्षेत्र। महाभारत में वर्णित नंदन कानन का वर्तमान में कहा जाता है, नंदन नंदन कानन को वर्तमान में फूलों की घाटी कहा जाता है। इससे पहले भी हमने इसके उपनाम डिस्कस यहाँ पर को किए थे। आगे राज्य का सर्वाधिक क्षेत्रफल वाला वन्यजीव विहार कौन सा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो केदारनाथ वन्यजीव विहार जो है सर्वाधिक क्षेत्रफल वाला जो है वन्यजीव विहार है। चलिए आगे बात करेंगे, निम्न में से किसका संबंध है वन संबंध चिपको आंदोलन से है? तो चिपको आंदोलन से जो है गौरा देवी का संबंध है, ठीक है। यहाँ पर हम इस क्वेश्चन को भी पहले देख चुके हैं।
चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन है, विश्व प्रसिद्ध Jim Corbett national park Uttarakhand के किस जनपद समूह में स्थित है? जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क एक तो नैनीताल आ जाता है, दूसरा पौड़ी गढ़वाल, ऑप्शन सी यहाँ पर सही होगा। विश्व प्रसिद्ध फूलों की घाटी निम्नलिखित में से किस जनपद में स्थित है? तो चमोली में जो है विश्व प्रसिद्ध फूलों की घाटी है। आगे बढ़ेंगे, भारत का प्रथम राष्ट्रीय उद्यान कौन सा है? तो भारत का प्रथम राष्ट्रीय उद्यान जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क है साथियों, ऑप्शन ए ठीक होगा। उत्तराखंड में प्रथम बार वन पंचायतों का गठन कब किया गया था? ठीक है, तो किया गया था 1931 में वन पंचायतों का गठन पहली बार उत्तराखंड में। चमोली जनपद में स्कीइंग के लिए जो प्रसिद्ध बुग्याल है दोस्तों कौन सा है? औली। ठीक है, स्कीइंग कहाँ पर होती है? औली में होती है। 38 आगे बढ़ेंगे, तिलाड़ी कांड का संबंध किससे है? तिलाड़ी कांड जो हुआ था, जिसको हमने क्या कहा था, अन्य दूसरा नाम भी मैंने आपको बताया था उस समय, ठीक है, कौन सी जगह पर हुआ था वाला जो क्वेश्चन आया था उसमें, ठीक है, तो वन अधिकारों से संबंधित था। आगे बढ़ेंगे, किस राष्ट्रीय उद्यान के मध्य में पाटली दून स्थित है? ठीक है, तो ये जिम कॉर्बेट राष्ट्रीय पार्क के के रास्ते में मध्य में जो है जिम कॉर्बेट राष्ट्रीय उद्यान है। राजाजी राष्ट्रीय उद्यान का नाम किस प्रसिद्ध व्यक्ति के नाम पर समर्पित किया गया है? तो साथियों ये सी राजगोपालाचारी के नाम पर, ठीक है। आगे बढ़ेंगे, वेदनी बुग्याल कहाँ पर स्थित है? तो बेदनी बुग्याल जो है साथियों वो चमोली में स्थित है, ठीक। Vedni Bugyal Chamoli. Jim Corbett national park की स्थापना 1936 में हुई थी, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, गलत युग्म का चयन कीजिए। नंदा देवी नेशनल पार्क कहाँ पर है? ठीक है, गलत युग्म का चयन करना है, इसमें गलत जो सवाल होगा, ठीक है, इसका नंदा देवी राष्ट्रीय पार्क यही गलत होगा। Jim Corbett Nainital, Askot wildlife Pithoragarh, Binsar wildlife Almora, ठीक है, ये तीनों सही है। आगे बढ़ते हैं, जिम कॉर्बेट पार्क संग्रहालय कहाँ पर है? जिम कॉर्बेट पार्क संग्रहालय कालाढूंगी में है ये museum. Askot wildlife sanctuary स्थित है अस्कोट पिथौरागढ़ में है दोस्तों, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, पिरुल किस पेड़ से प्राप्त किया जाता है? पिरुल तो भाई चीड़ के पेड़ से ही होता है, ठीक है ना, ये तो पता ही होगा सभी को। उत्तराखंड के किन जनपदों में राजाजी नेशनल पार्क स्थित है? ठीक है, किस जनपद में है? देहरादून, हरिद्वार और पौड़ी, इन तीनों में फैला हुआ है कौन? राजाजी नेशनल पार्क इन सभी में, उपरोक्त डी में। सही युग्म का चयन करना है। Gangotri national park, Uttarkashi Binsar wildlife sanctuary, Almora Sona Nandi wildlife sanctuary, इसका तो नाम ही नहीं दे रखा कहाँ पर है, ठीक है, सोना नदी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी का नाम ही नहीं दे रखा, तो आपको इसमें से सही चुनना है। तो साथियों गंगोत्री नेशनल पार्क भी सही है, विंसर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी भी सही है, यानी कि ए और बी दोनों सही, ठीक है। सी तो गलत ही दे रखा ऑलरेडी। मैती आंदोलन के प्रणेता कौन है? तो कल्याण सिंह रावत जो है मैती आंदोलन के प्रणेता हैं। गलत युग्म का गलत युग्म में कौन सा सही सुमेलित है? सॉरी, निम्न युग्म में कौन सा सही सुमेलित है? साढ़े ग्यारह सौ क्वेश्चन पढ़ने हैं, दिमाग भी सेंटर पे नहीं आ पा रहा है। तो यहाँ पर देखिए कॉर्बेट नेशनल पार्क, अलकनंदा, फूलों की घाटी, यमुना, गंगोत्री नेशनल पार्क, रामगंगा तो में से कोई नहीं, ठीक है। निम्न में से कौन सा सही सुमेलित है पूछा है, तो इनमें से कोई भी सही सुमेलित नहीं है। प्रथम national park Jim Corbett park किस जिले में स्थित है? कितनी बार पूछेगा मेरे भाई, ठीक है। ए और बी दोनों होगा, ये नैनीताल और पौड़ी दोनों में है। नंदा देवी राष्ट्रीय पार्क कहाँ पर स्थित है भाई? नैनी सॉरी नंदा देवी राष्ट्रीय पार्क जो है चमोली में स्थित है, ठीक, चमोली में नंदा देवी राष्ट्रीय पार्क चमोली। चरक संहिता में उत्तराखंड क्षेत्र को क्या कहा गया है? वानस्पतिक बगीचा कहा गया है मेरे भाई, वानस्पतिक बगीचा कहा गया है। रवाई या तिलाड़ी आंदोलन टिहरी राजशाही द्वारा किसानों के कृषि भूमि को वन भूमि घोषित किए जाने के कारण हुआ था। तो अब ये रवाई कांड या तिलाड़ी कांड कब हुआ था? 1930 में हुआ था। आगे बात करेंगे हिमालय बचाओ देश बचाओ का नारा किसने दिया था साथियों? तो ये दिया था सुंदरलाल बहुगुणा ने, हिमालय बचाओ देश बचाओ का नारा। वनों के नीलामी के विरोध में राज्य स्तरीय आंदोलन कब चला था? ठीक है, तो ये चला था 1977-78 में। पानी राखो आंदोलन के सूत्रधार कौन है? सच्चिदानंद भारती, पानी रखो आंदोलन के सूत्रधार। वृक्षों पर रक्षा सूत्र बांधकर उनकी रक्षा का संकल्प लेने संबंधी यह आंदोलन उन्नीस सौ चौरानवे में शुरू हुआ। कहाँ पर, कहाँ से शुरू हुआ था ये बता पूछना है, तो टिहरी से शुरू हुआ था दोस्तों, ठीक। किस आंदोलन में केवल अविवाहित स्त्रियां ही शामिल होती हैं? तो वह कौन सा आंदोलन है? मैती आंदोलन, ठीक है, मैती आंदोलन। चलिए आगे बात करेंगे। अगला क्वेश्चन, राज्य में कुल छह राष्ट्रीय उद्यान हैं, जिनमें से पहला, सबसे पहला राष्ट्रीय उद्यान कौन सा है? फिर पूछ लिया भाई, सबसे पहला राष्ट्रीय उद्यान इनमें से कौन सा है? कॉर्बेट। निम्न निम्न राष्ट्रीय उद्यानों और उनके स्थापना वर्ष को सुमेलित, आ, मतलब कौन सुमेलित नहीं है, ठीक है, जो सुमेलित नहीं है वो बताना है। कॉर्बेट 1936, गोविंद 1980, फूलों की घाटी उन्नीस सौ बयासी, राजाजी उन्नीस सौ चौरासी, ये गलत है। आगे है, निम्न राष्ट्रीय उद्यानों और उनके क्षेत्रफल में कौन सुमेलित नहीं है? ठीक है, उनके क्षेत्रफल के हिसाब से कौन सुमेलित नहीं है दोस्तों? कॉर्बेट का 580 है, ठीक है, गोविंद का चार सौ बहत्तर, ठीक है, नंदा देवी 426, ठीक है, फूलों की घाटी पिचासी पॉइंट पाँच वर्ग किलोमीटर, ये जो है गलत है। चलिए आगे बढ़ते हैं।
वन्यजीव विहार और उनके स्थापना वर्ष को सुमेलित करके बताना है, जो सुमेलित नहीं है वो बताना है। तो गोविंद वन्यजीव विहार 1955 ठीक है, और केदार वन्यजीव विहार उन्नीस सौ बहत्तर भी ठीक है, अस्कोट वन्यजीव विहार उन्नीस सौ छियासी भी ठीक है, और नंदौर वन्यजीव विहार 2012 ये भी सही है। तो सभी इसमें सही है।
आगे है रामगंगा राष्ट्रीय उद्यान का नाम बदलकर कब जिम कॉर्बेट राष्ट्रीय उद्यान कर दिया गया? ठीक है, जिम कॉर्बेट राष्ट्रीय उद्यान इसको कब कर दिया गया? उन्नीस सौ सत्तावन में कर दिया गया, ठीक है, 1957 में किया गया था। चलिए आगे बात करेंगे, दक्षिण पूर्व एशिया का सबसे पहला राष्ट्रीय पार्क निम्न में से कौन है? दक्षिण पूर्व एशिया का सबसे पहला राष्ट्रीय पार्क है तो साथियों ये है कॉर्बेट नेशनल पार्क है। नंदा देवी आरक्षित क्षेत्र किस जनपद में है? जैव आरक्षित क्षेत्र, नंदा देवी जैव आरक्षित क्षेत्र किस जनपद में है? चमोली में, नंदा देवी चमोली में। आगे बात करेंगे, सर्वाधिक बाघ किस राष्ट्रीय उद्यान में पाए जाते हैं? तो ये पाए जाते हैं कॉर्बेट राष्ट्रीय उद्यान में सर्वाधिक बाघ।
कि राज्य के किस राष्ट्रीय उद्यान को 2016 में प्रोजेक्ट टाइगर योजना से, ठीक है, प्रोजेक्ट टाइगर योजना से सम्मिलित किया गया राजाजी राष्ट्रीय पार्क को। चलिए आगे बात करेंगे, निम्न वन्य जीव विहार समूह में कौन समूह पश्चिम से पूर्व के सही क्रम में को प्रदर्शित करता है? पश्चिम से पूर्व की तरफ को। सबसे पश्चिम में केदारनाथ, फिर नंदा देवी, फिर विंसर और फिर अस्कोट साथियों, ठीक है। चलिए पश्चिम से पूरब की तरफ को आप जब मैप में जाएंगे तो भारत का प्रथम राष्ट्रीय उद्यान कौन सा है? कितनी बार <laughs> फिर से पूछेगा, कॉर्बेट राष्ट्रीय उद्यान। उत्तराखंड के किस जिले को वन क्षेत्र सर्वाधिक है? किस किस जिले का वन क्षेत्र सबसे ज्यादा है? तो पौड़ी का वन क्षेत्र सबसे ज्यादा है।
तो साथ ही उत्तराखंड के इस चैप्टर से भी हमने जितने क्वेश्चन थे महत्वपूर्ण क्वेश्चन वो सारे हमने कर दिए और मैराथन की क्लास में जो भी क्वेश्चन में डाउट भी आया था उनको भी हमने यहाँ पर करेक्ट करके आपको बता दिया है। नेक्स्ट चैप्टर लेकर जल्दी आएंगे, हमारे साथ बने रहें। Devbhoomi Education Point को सब्सक्राइब कर लीजिए दोस्तों। इस वीडियो में धन्यवाद, जय हिंद।